हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे ड्राई चूरा मटर। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इसको लगभग वन मिनट तक गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद अब इसमें हम 2.5 कप पोहा लेंगे। हमने नॉर्मल वाले पोहे लिए हैं। हम इसे चार से पाँच मिनट तक रोस्ट करेंगे और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। पोहे को हम ड्राई रोस्ट ही करेंगे, इसमें ऑयल या घी नहीं ऐड करेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। पोहा रोस्ट करते समय फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। हमें इसे तब तक रोस्ट करना है जब तक इसमें से क्रिस्पी के साउंड्स ना आने लगे। थोड़ी देर में चूड़ा बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा, ये देखिए। अब पोहा बिल्कुल क्रिस्पी दिखने लगा है। हम हाथों की हेल्प से ऐसे करेंगे, अगर इसमें से क्रिस्पी के साउंड्स आ रहे हैं तब ये बिल्कुल अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद ये और भी क्रिस्पी हो जाएगा। सारा प्लेट में निकालने के बाद अब हम सेम कढ़ाई में ऑयल ऐड करेंगे। हम लगभग वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो जो आपको पसंद हो। ऑयल गर्म होने पे हाफ़ टी स्पून सरसों के दाने और हाफ़ टी स्पून जीरा ऐड करेंगे। आप इसमें करी लीव्स भी ऐड कर सकते हो। अब हम बारीक कटे हुए लहसुन और बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स करके मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक लहसुन बिल्कुल गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और बीच बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। ये देखिए, अब ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका। अब हम इसमें लगभग हाफ़ कप कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप प्याज नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। इसे बिल्कुल अच्छे तरह से मिक्स करके प्याज के गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसमें लगभग दो कप हरी मटर लेंगे। मटर को ऐड करने के बाद इसको बिल्कुल अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने ताज़ी हरी मटर ली है, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें और इसमें हम हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हम one by fourth teaspoon garam masala add करेंगे। गरम मसाला की अमाउंट अब अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और हम बिल्कुल थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसको बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके अब मटर के सॉफ्ट हो जाने तक हमें इसे कुक करना है और बीच बीच में हम इसे चलाते हुए रहेंगे।
अभी हम इसको ऐसे ओपन ही पका रहे हैं। एक मिनट पकने के बाद अब इसमें हम थोड़ा सा शुगर ऐड करेंगे। इससे मटर एकदम हरी हरी दिखेगी। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढक देंगे। ढक के मटर के बिल्कुल सॉफ्ट हो जाने तक हमें इसे कुक करना है। जब मटर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए, तब हम आगे के प्रोसेस को देखेंगे। ये देखिए, अब मटर बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है और मसाले भी बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें बारीक कटी हुई धनिया की पत्तियाँ ऐड करेंगे। पत्तियाँ ऐड करके इसको बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को हल्का सा हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे मटर में जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो निकल जाएगा ताकि हमारा चूरा बिल्कुल क्रिस्पी लगे। जब ये हल्का ड्राई हो जाए तब हम इसमें चूरा ऐड करेंगे जो हमने फ्राई किए हैं और हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अगर हम फ्लेम ऑन रखेंगे तब मटर में से और भी ज़्यादा मॉइस्चर निकलेंगे और ये क्रिस्पी नहीं लगेगा। ऊपर से हम ब्लैक सॉल्ट ऐड करेंगे। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। बिल्कुल अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे और तब तक मिक्स करेंगे जब तक मटर चूरा बिल्कुल मिक्स ना हो जाए और चूरे का कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए। लगातार मिक्स करते रहेंगे, मिक्स करना नहीं छोड़ेंगे। थोड़ी देर में चूरे का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। चूरे का कलर चेंज हो जाने के बाद अब हम इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। हमारा ड्राई चूरा मटर बनकर तैयार है। ये देखिए, देखने में कितना बढ़िया दिख रहा है और खाने में उतना ही टेस्टी है। अगर आपको हमारे रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment and share करें और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.